तो आज हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss कर रहे हैं offset formula और offset formula को चार्ट में कैसे इस्तमाल किया जाए तो दो बैच यहां पे हैं एक जिसने offset formula पढ़ाया एक जिसने चलकल चार्ट पढ़ाया तो दोनों को मैंने combine इसलिए किया है कि दोनों के लिए एक class suitable है ठीक है अजिकान जी अब बात करते हैं सबसे पहले जिन्होंने offset formula नहीं परा है उसके मैं एक मैं बता जिता हूं यह चार्ट वाले वह चार्ट पता ही है offset formula मनीशंकर जी ध्यान दिजिएगा यह आपके लिए जैसे कि मैंने यहां पे name दिया और मैंने यहां पे sale दिया और मैं यहां पे लिंग लेता हूं और नीचे तक ड्रैग करता हूं अब बोलिये अब आपको एक नाम लिखे भी ड्रैग जो करते हैं यह चार्ट नेविंग देने के तुरू करते हैं अब बेस्क्री हमने सके लिए कस्टम लिस्ट बना रखा है अपने एकस्टल उपसन में जाकर एक नाम लिखे लिए जन्वरी लिक नीचे डालतो तो जरुआ भववभवववरी मांच आपीर आजाता है ना थीच ठीक है तो यहां पर आप देखिए क्या है यह आफसेट क्या करता है अब यहां पर मैं एक्वाल आफसेट फॉर्मॉला लगाता हूँ आफसेट में हमने जाकर सेलेक्ट किया इसको क्या पतलब कि यह क्या है स्टार्टिंग आफड़ देटा ठीक है यह है स्टार्टिंग आफड़ देटा राइट अन कॉमा रो अब वो क्या होता है कि इसमें आपको जो रो नंबर जो कॉलन नंबर आप देंगे उसकी हिसाब से वो क्या करेगा अपना डेटा आपको शो ठीक है तो जैसे कि मैंने बोला यहां पर कि one number row and zero number collar तो क्या दे दिया इसमें पूजा बत्तों यहां से एक number row and zero number collar तो पूजा दे इस तरह से चीजे दे देता है अब इसका इस्तमाल हम चार्ट्स में कैसे करते हैं चलिए इसके बारे में हम आपके साथ एक छोटी सी discussion करते हैं जैसे कि मैंने यहां पर दे दिया नहीं भी दे देता हूं एक सके बोल किजिएगा एक सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 कर दो कि इसद्ट आप कि इस वह दो कि शुक्राइब कर दो ने कि तो हम डिसकास कर रहे हैं चार्ट के ऊपर चलिए कंदियू करते हैं रारादी लिए और मैं माफी चाहँगा तुन्हाशाबेट करनी के लिए में सब्सम्हाइव चाहंद के लोगा शब्सम्ष्ट के लिए यहाँ पर हिम लीखा नेम में आप पर माली consists की लेन्म का लिस्ट बना लेता हूं मैं यहाँ पर मंत रिधता हूं और इसको भी मैं आया यह तरफ ड्रैग कर देता हूँ और भी ज्यादा हो सकता है फिलाद इतरी रखता हूँ और इसमें कुछ नंबर्स रैंट बिट्वीन फॉर्मुले से कर देता हूँ यह डेटा हमारा बन गया जैसे कि मनिश अंगर जी कल की क्लास में में आपको समझाया था कि अगर इस तरह का चार्ट है तो उसको हम चार्ट लगा सकते हैं यहां में चार्ट लगा सकते हैं यह काफी घजबज आ रहा है अब फॉर्सेस कहता है फॉर्सेस कहता है कि हमको इससे कोई मतलब नहीं है कि मतलब की पूजा और नीरज का सेल क्या है पूजा और नीरज का सेल क्या है इससे कोई मतलब नहीं है उनको पूजा के अंदर जैन फैब है उसमें कंपेरिंग करना है जाएं समझ गया है है पूजा और नीरज में जो है उस पर कंपेरिंग करना है मतलब कि वह चार्ट क्यासा चाहते हैं बता है आपको ओचार्ट चाहते है कुछ इस तरह का इसको इसको इस तरह सम अकले स्राहतिया और इनसर्ट और यहां पे हम इसको स्रीका कशेक добung इस तरह का चार्ट है अब प्रॉलम एक हम चाहके भी उबला चार्ट इसे पहले चार्ट बता था और नहीं कर सकते हैं यह था कि डेटा अभी अभी तो माली जिए छे हैं लेकिन में पार डेटा 600 हो बहुता है तो चार्ट में 600 देखना मुस्किल है तो हम इंडिविजिली चा कि चार्ट देखना चाहते हैं लेकिन हम ऐसा कुछ न्षपा है अगर पर क्लिक करें है कि दरोपड़ाउन करें तो हमें अगला जो नेम है अगला परशन है उसका चाहार डिख जांगा है में तो उस case में क्या करेंगे चले बताता हूं तो उस case में सबसे पहले मैं heading जो है heading को तुम्हें copy करी सकता हूं मैं copy कर दिया रजीनी खान जी आप ध्यान से देखिये गा तो कि इसमें एक question है आपके लिए इसलिए बोलना हो तो इसमें मैंने यहां पर मैं manually one लिख दिया और फिर मैं यहां पर question लगाया आपसेट का जो जो की आपसेट जो formula भी था देर पहले बताया आपसेट का लगाया और हमने उपर इसको select किया और यहां row row number one दे दिया और column number जीरो देदे हैं हम आगे ड्रैक करना है जो one है इसको फ्रीज कर देते एफ फोर से और फिर इसको आगे के तरफ ड्रैक करते हैं अब यहां पर one लिखा अब यहां पर मैं two लिखता हूं मैं three लिखता हूं इसको प्राइब यहां से यहां से कर सकते हैं अब मैं यहां पर one लिखूंगा तो या जाएगा तू लिखूंगा तो नीरच थी लिखूंगा तो यहां जाएगा Dubai कैसे हो रहा है व लिखते ही took away यहां से एक नंबरко टारा有्इसिए झीरो व ता अगर मैं यहां पर कर देता हूं कि क्या कर रहा है कि जीरो वान-अथा चैंज होता है चार्ट को चेंज कर देता है यहां तक समझ में आया नगर नहीं यहां usually अब इसमें इसमें यहां पर यह उठता है यह तो हो गिया कि नंबरिंग से कैसे होगा 500 नंबर यहाद रखना सब्सक्किल नहीं तो हम कुछ ऐसा ड्रॉप डॉप डॉन यहां करना चाहते हैं इसके लिए आपको डेवलपर टैब में जाना होगा अब डेवलपर टैब डिफॉल्ट नहीं होता है इसका भी ध्यान आप रखिए डेवलपर टैब डिफॉल्ट नहीं होता है तो डेवलपर टैब को लाने के लिए फाइल में वार में आपको जाना होगा और इसके ऑप्शन में आपको और ऑप्शन में आते ही यहां पर देखिए होता है कस्टमाइज जीवन ठीक है कस्टमाइज जीवन इस कस्टमाइज जी देवलपर का टाइब देख गया इसको क्लिक किजिए एन ओके कर देजिए तो डेवलपर आ जाएगा डेवलपर टाइब में आपको यहां पर इंसार्ट में जो इंसार्ट का ओप्शन दिख रहा है उसमें देखिए आपके पास दो है एक है फॉर्म कंट्रोल दुसरा है अक्टिव एक्स कंट्रोल ईसने कोंदिंग जरूरत नहीं पाथ आप आपको कोंदिंग की जरूरत पडेगा ठीक है तो यहां से मैं इस ड्रप्डावन में कॉंबो बॉक्स को लेता हूं और यहां पे अब इसकी अंदर लिस्ट डेटा कैसे आएगा तो इसकी अंदर डेटा लाने के लिए मैं राइट क्लिक करोगा और फर्म कंट्रोल पर जाओँगा इन्पुट रेंज इन्पुट रेंज में अम इस पूरा इसको सेलेक्ट कर रहेगे तो इन्पुट रेंज में रख्या हुआ जो डॉप डॉप डाउन में जो चीजी आएगी वो सेलेक्ट करना हो और फिर सेल लिंक सेल लिंक में मैंने इसको दे दिया और यहां पर 3D सेटिंग कर दिजिए 3D रेंट में आएगा आपका अब इससे क्या होगा कि यहां पर इन्पुट वॉक्स में दिया तो यहां पर लिंच आगया और सेल लिंक में हमने इसको दिया हुआ तो यहां पर वन टाइप करेंगा अब जैसे हां पर अपने आपको चेंज कर लें सब्सक्राइब तो इससे अगर पूजा दो होती है फिर फूजा दो थी यहां पर दो लिस्ट आएगा पूजा का नुम्बरिंग अच्छा इनकर देख देख लिज़े ला आप अब नब्सक्त पूजा लग दिया दो पूजा हो गया अब यहां पर नीचे ही पूजा है कि नीचे वाला पूजा गड़ेड दाया है यहां पर हमने इसको अब वी लूक-ब से भी कर सकते थे ली लूक-ब ना लगाने का वीजन यही था पाइवर चार्ट से बिडि़ ते पिवर्ट चार्ट अलग है यह अलग है पिवर्ट चार्ट आप लगाते हैं तो उसमें स्लाइसर का इस्तमाल करना पड़ेगा स्लाइसर आपके 2007 में नहीं है तो दिक्कत हो जाएगी दूसरी चीज पिवर्ट रियल टाइम अपडेट नहीं देता है ता समझना आया? तो डैश्बोर्ट पे चार्ट होता है स्लाइसर का इस्तमाल करना तो यहां पर दूब्लिकेट है इससे कोई मतलम नहीं है तो हर किसी का सिक्वेंस नंबर आपको सो करेंगा समझे और यहां पर यहां पर नंबर से चल रहा है नकी नाम से चल रहा है इसके साथ आप आपका कर सकते हैं लेकिन नाम से भी आपका हो जाएगा क्लियर है यह सर मनिस्तंकर जी चंदन जी आप रजनी कान जी यह सर अगर हम सरी से चार को सिबल कहते हैं कि सामने वाले के पास जब मेल जाये तो ऐसे करके कर सके मेल बड्रीपासर्य क्यर्ण अगश्च पर इनिमेटेट जासकता है सर मेलबॉडी पर सर जी आइएफ ? जैपी जी आइएफ दालिया थे जाएगा ? जी आइफ मेर दोट करना तरह या अब अब भर स् लाइसर इस पर्गते हैं तो वह लिस्ट बॉक्स से जादा प्रेस अपकिफई नहीं करेगा ? तो आप उटे स्पेस तो लेगा लेगा अगा का फाल के साइज की वाद तो थाप उतनी कीज होगा ना इसका इस्तमाल अम दो किसी डेटा में नहीं करते हैं पर जाब आपाद समझ लीजिए इस इद पार्ट ऑफ डैश्पॉर्ड रिपोर्स का पार्ट है ही समझ गया ना ना रिपोर्स में डेटा नहीं होता है वृल्ली वर रिपोर्स होता समरी होता डेटा का रिपोर्स होता है डास समेंРЕ अधार मैं समझा एक्शली मेरे बो डैश्बूड बनाकर बह restriction हो पी हैता देशबूर का उसको पेश्ट करके भेज़ देता हूं अब जो पिक्चर में जो बॉडी पे आता है वही दिखता है इसका कहा यूज करें वही सोच रहा था इसका यूज कहां दो आता आप मानले आपने एक रिपोर्ट बनाया तीक है आपके पास एक डेटा है से मानने के सेल इसका बैसापा कि असकी द मआनला चमीटेकम होता हमां समझा। इसकी बोस समयो मैं धर इब और इंद दो हाँ आप क्या करेंगे कि बारहों डेटा को एक सीथ पर रखेंगे और डॉप डॉप डॉण में जन्वरी होपडी मार्च डाल देंगे जैन का सेलेक्ट करेंगे तो जैन का रिपोर्ट देखेगा मतलब क्या हुआ कि बारह फाइल का रिपोर्ट कंप्रेश होके एक फाइल में आजए और एच पर डिमांड और जिसका सेलेक्ट करेंगे उसका रिपोर्ट देखेंगे जैसे कि यहां पर मुझे हर किसी के लिए छे चार्ट बनाना पड़ता मैंने छे चार्ट को कंप्रेश कर दिया एक में अब यहां पर जिसको सेलेक्ट करेंगे उसका चार्ट अट-टाइम प्रिपेर हो जाएगा तो छे अलग अलग चार्ट पर साइज बढ़ता उस साइज को मैं डिक्रिज किया और देखने में जो कॉंपलिशिटी होती उसको हमने रिड्यूज किया इस अब बेनिफिट ऑफ इस एक्जामपल आया समझना सर तो इसका फीचर इसका इसका इस्तमाल इसलिए होता अधिक तर डैश्बोर्स में आप देखेंगे इसका और इसमें वी अधिशंकर जी और चंदन जी एन रजनी कान जी आपको क्या करना है आप तीन है अलो सौरी साइब मैं सिस्टम यह स्टार्ट हो गया था तो पाव एफएक्षी और च्वेसरे कुष्षिन है पुछिए सपोस्ट डेटा है मारे पास जैन 2 डिसंबर अलग लग शीट में तो क्या पहले हमें कंसोलिडेट करना होगा एक शीट में उसके बाद फिर चार्ट बनाओं या अलग अलग टिक कर लेग शीट से ओ तो कर रहा है चार्ट क्या कर रहा है है हलो है हलो है हलो आवाज यारी में आप बोलाओ कि फॉर्मूला आपको इस तरह से लगाना बढ़ेगा जो अलगला सीट से उठा लेगा समझ में आ रहा है सर आपकी आवाज नहीं आ रही है अभी आ अभी आ रही आवाज में इस हलो हंदी सर बॉला कि फॉर्मूला उसके अकॉर्डिन लगाना पड़ेगा कि इसमें आपने देखा कि मुझे आपको करना है कि इसमें आपने देखा कि मुझे यहां पर चार्ट लगाने के लिए डेटा रखना पड़ता है रखना पड़ता है आपको कुछ ऐसा करना है कि डेटा डायक्ट यहीं से पिक करें अब चलिए इसमें और भी जो बटन से उस बटन पर डिसकर्स कर लेते जैसे कि चेक बॉक्स चेक बॉक्स को लिया और मैं इसको ड्रैक करता हूं और यहां पर मैं नाम्मा लिजे के टार्गेट का लिए रहाँ रहाँ आप् तार्गेट फिर मैं इसको राइट क्लिक किया फॉर्मेट कंट्रोल और मैं यहां पर सेल लिंक यहां दे दिया और 3D अब मैं इसको इस पर क्लिक करता हूं तो ट्रू आएगा फॉर्स इसका भी इस्तमाल मैं कर सकता हूं कि मैं यहां पर टार्गेट और यहां पर मैंने नमबर्स दे दिये अब मैं यहां पर कंट्रीशन देता हूं इफ का कि इफ अगर यहां पर ट्रू है तो टार्गेट को शो करो अधर बाइज ब्लैंक करो देखे इस फॉर्मूला को हमने बोला कि इफ बी एलेवेन अगर ट्रू है तो मतलब की ट्रू है तो यहां पर टार्गेट शो करेगा अधर्वाइस ब्लैंक कर देगा फिर मैंने यहां पर बी एलेवेन को फ्रीज कर देता हूं एफ फोर्ड प्रेस कर दिया तो डॉलर लग गया अब इससे क्या होगा कि जैसे यहां पर टीक होगा तो डेटा शोग अंटीक होगा तो डेटा शोग नहीं होगा फिर मैं चार्ट को सेलेक्ट करता हूं और इसको नीचे तक ड्रैग करता हूं यह भी एक तरीका है चार्ट लगा अब क्लिक करेंगे हरा के माल का फीचर सर यह से ठीक है उसके बैंका चार्ट का टाइप चिंज करता हूं डिजाइन में जाके इसका लेयाउट मैं इस तरह से इस तरह का लेयाउट करता हूं अब यहां पर आईए डेवलपर्ट मी एक और फीचर से उसके बारे में डिसकर्स करते हैं इस्पाइन बटल यह होता है नेक्स्ट और प्रिवियस के लिए ठीक है कि आपको अगर नेक्स का चाहिए और प्रिवियस के चाहिए तो यह इसका इस्तिमाल का रहा है राइट क्लिक यहां पर यहां पर देखिए फॉर्मेट कंट्रोल में यहां पर मिनमुम वैलू मैं वान कर देता हूं मैंसिमम मेलू जो है मैं यहां पर आठ के शे कर देता है और से पाट्रोल जहें तो चैक उन सबस्पर कर सकते हैं में फीचर चार्ट में बता रहा हूँ चार्ट का इफेक्टिव लगता है इसलिए चार्ट में बता रहा हूँ ठीक है जार आया समझ में तो इस तरह से हम इसका इस्तमाल कर सकते कि next previous next previous सब्सक्राइब लगना प्रॉब्लम है बार बार जो लाइट होती है तो यहां पर जैसे कि आप देख रहे हैं कि next previous सम करते हो जा रहा है अग इसमें अगला जो हमारा है वो लिस्ट बॉक्स है कॉम्बो बॉक्स और लिस्ट बॉक्स बहुत हार्दस से डिफ्रेंस से है कि कॉम्बो बॉक्स में आपको डॉप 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 करना पड़ता है यहां पर आपको लिस्ट के तरह सेलेक्टिर होता है अब सेम तरीके से इसको भी हमें ट्रीट करना होता है कि हम फॉर्मेड कंट्रोल में जाएंगे इन्पुट रेंज में आके हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं अब यहां पर 3D शेडिंग और इसको हम कर लेते हैं अब जैसे सेलेक्ट करोगे उस तरह से ठीक है तो यह आपको कॉम्बो बॉक्स चेक बॉक्स, स्पाइन बटन और आपके लिस्ट बॉक्स इसका इस्तमाल कर ना आगे आपको कोई डाउट को नहीं है इसमें मेरे काप से कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्या चली अब इसमें आगे बढ़ते हैं अब मैं इसमें हम रेडियो बटन का यूज आपको बताते हैं हमने इसको कॉपी किया हमने इसको कॉपी किया और हमने इसको पेस्ट किया ठीक है सब अब मुझे यहां पे चार्ट कुछ इस तरह से चाहिए कि मैं वहां पे मैं एक बार में अभी क्या था कि ने बाइस देख रहा था अब मुझे मंत बाइस ठीक है ना तो मैंने इसको यहां से उठाया मैंने नेम को उठाया कॉपी करके यहां नीचे रखता हूं और यहां पर मैं वान लिखता हूं और यहां पर मैं आफसेट का फार्मृटा देता हूं कि आफसेट यहां से हमने इसको select किया और हमने row number में इसको दे दिया तो हमारा zero होगा column number हमारा a होगा अब आगे drag करना है तो हमें यहाँ पे इसको फीज करना होगा तो यह fix है बाकि फिक्स तो है नहीं यह fix है अब इसको select किया और हम इंसर्ट में कोई भी चार्ट मैं इसके लिए यहाँ पे हम आते हैं इसमें developer में और हमारे पास रेडियो बटन होता है इसको लेते हैं इसको select कर दे है राइट क्लिक edit यहाँ पे मैं जैन लेंगे इसका size तुरहाँ छोटा कर देता हूँ फिर राइट क्लिक format control में गया इसको 3D कर दिया और copy करके हमने इसेल लिंक में हम इसको इसका लिंक दे रहे हैं अब मुझे क्या करना है कि इसको copy करना है और control दवाते हुए इसको यहां से देखी copy करते चला जाना है परवरी मार्च अपरील अन्वाई अब सबका नाम जो है चेंज कर दीजिए इसका नाम में चेंज कर देता हूँ अधिक्स यह जाएगा file फिस पर राइट क्लिक किया edit text यह हो जाएगा आपका मार्च राइट क्लिक किया edit text यह हो जाएगा आपका नितिंजी समझना रा आपको अब मैं यहां पर चार्ट पे इस तरह का बटन का इस्तिमाल कर दिया तो बटन का इस्तिमाल करने से भी हमने हमारे हमारा चार्ट इस तरह से अब मेरे पास data अगर जादा हुआ तो एक और तरीका अपना सकता हूँ च्छोटा तरीका एक तरीका और है जो कि जदा data प्रफनाया जाता है मैंने इसको select किया जहां पर आपको यह पता नहीं हो नहीं जदा data पर नहीं माफ किजिगा जिसे date wise हमारे पास data है मैं एक बार इसको यहां पर नाम दे जलता हूँ और से data इसके according बनाना पड़ेगा और यहां पी में date हमारे पास क्या लग रहा है इतना बार चार्ट देख पाना मुस्किल है कि नहीं है देखिए इस मुस्किल को में कैसे आसान करता हूँ copy and paste अब मैंने क्या किया इसको copy करना और मैं एक बार में 10 दिखाऊंगा 10 दे दिखाऊंगा एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, दस मैं 10 को filter एक कर देता हूँ अब मैं यहां पर manually one लिखता हूँ फिर मैं यहां पर देत्मा हूँ offset का formula इसको select किया row number one, column number zero, enter data, ठीक है, अब इसको f4 से freeze कर देता हूँ अब यहां यहां पर देखे data आ जाएगा, इसको drag किजिए आगे तरफ नहीं एक data आया, अब मुझे इसी तरह से आगे भी चाहिए तो इसी formula को हमारा a1 का a free जोगा से और मैंने इसको नीचे तरह drag कर दिया अब इसमें करना है क्या है, अब यह हमारा आगा आप देखेंगे यह नीचे में तो plus one, plus two, plus three, plus four, यहां पर, plus five, plus six, plus seven, plus eight, and plus nine, और फिल इसको इदर के दिखेंगे, और यहां पर, हम date का format देखेंगे, अभी क्या हुआ, यह formula को समझे, formula है कि a1 से जाएगा और पहला पहले नंबर रो का data show करेंगा, जन्हें जी प्लीज बेपको माफ करें, तो यहां पर क्या है, कि पहले, यहां से जाएगा पहले नंबर पे और इसका पहला show करेंगा, अब इसमें क्या हुआ कि one plus one, two हो गया, तो यहां से दूसरे को show करेंगा, फिर तीसरे को चौते को अप जैसे हाँ पर दो होगा तो यह दो से एगारा दिखेगा, तीन हुआ, तो तीन से बारा दिखेगा, जैसे कि आप scrolls नहीं करते हुआ आप, यहां तक कितना तीस तक है, जैसे आपने एक scrolls पर click किया, तो आपका दिख रहा है उतमा लेकिन वह दो से फिस 24 दिख रहा है, तो प्राड़ा हूँ चाट बाथा सा कर देता हूँ तक दीखेगा अच्छा से अब मैंने यहां डेवलेपर में गया और डेवलेपर में जाने के बाद मैं यह लिया हूँ इसको लिया और इसको डिजाइन कर दिया यह कुण सा है हमारा यह है हमारा जे 12 हाँ तो राइट क्लिक किया अबने पास यह देख लो डेटा कितना है हमारे पास डेटा है एक आवन मतलब कि कावन मैंनस दस एकतालेस दस इसलिए माइनस किया कि यह हमारा तो यहां पर हम देंगे 0, starting 1 से start है और 41 तक जाएगा और cell link जो है हमारा J1 है J1 ही है नहीं, J1 नहीं होगा गलती हो गया यह हमारा J12 है J12 अब देखिया हुआ? अब देखिया 2 से 11 ठीक है? आया समझ में? Yes, Sir सब को आया? Yes, Sir तो डाउट तो नहीं है? अब इस फाइल में भेज रहा हूँ और जो मैंने होमबर्ग दिया है उस होमबर्ग को कीजिए साथ में कुछ इसी तरह का चीजिए बनाने की कोशिज करें इसमें दो टापिक आपका कवर हुआ एक तो आप आप आफसेट फार्मूला को और डिटेल में जाने दूसरा चार्ट के उपर किस तरह का बटन या डेटा अलग अफसेट के जरीए बटन के जरीए डेटा कैसे अलग लग लाए यह चीज़ आपने सीखिए सब्सक्राइब ठीक है समझ माया यह अच्छी चीज़ थी अगर आप इसको अपने ऑफिस में इस्तेमाल करो तो और अच्छा होगा और आगे चलिए जब मैं आपको कुछ डैसबोर्ड की एक्जाम पर पढ़ाऊंगा तो उसमें भी यह चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको और जड़ा समझ में आएगा ठीक है लेकिन इसपे प्रैक्टिस ज़ूरी है अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे उसपे रिसर्च नहीं करोगे तो मुझे लगता है कि यह फिर आपको लाइफ में कभी यूज़ देगा यह बहुत अच्छी चीज है बहुत ऐसे रिपोर्ट को सिंप्लाइज करने के लिए हम इसका इस्तमाल करते हैं समझ गया है इसी सपना जी आज की रिकॉर्डिंग में डाल देता हूं यूटूब पे वहां सा आप ले लीजिएगा तो चार्ट का टॉपिक आपका खतम हो गया अगला टॉपिक में हम बाकी चीजियों के बारे में डिस्कस कर लेंगे ठीक है तो अच्छे तरह से आप प्रैक्टिस कर लें और हां मनिशंकर जी और मनिशंकर जी शिर्फाया रचंदन जी आप लोग फॉर्मुले को रिव्यू कर लिजिए का कोई फॉर्मुला आपका छुटा तो नहीं है चुटा है तो मैं उस फॉर्मुले को रिपीट कर दूंगा है ठीक है ठीक है ठीक है